नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिस्कस करेंगे की MTNL टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, MTNL टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और MTNL टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, और यह भ पर सामान्य जुखाम नजला और एलर्जी के लक्षणों से राहत पाने के लिए MTNL टैबलेट का उप्योग किया जाता है, इलर्जी या नजला के लक्षण जैसे नाक से पानी बहना, आखों से पानी आना, आख, नाक या गले में खुजली होना, छींक आना और शरीर पर क त्वचा पर रैशिस और त्वचा पर खुजली होने पर भी डॉक्तर MTNL टैबलेट को लेने की सला दे सकता है, MTNL एक ब्रैंड नेम है, MTNL टैबलेट के अंदर दो दवाओं का कॉंबिनेशन होता है, MTNL टैबलेट के अंदर सॉल्ट कमपोजिशन लिवो सेटरजीन और किया जाता है, और मॉंटिलोकास्ट अस्थमा की वज़े से होने वाले लक्षणों जैसे सांस फूलना, सांस लेने में दिक्कत होना और सांस लेते समय सीटी जैसी आवाज आना आदी लक्षणों को नियंतरन करने वर रोकने में मदद करती है, साइड इफेक्ट्स की बात क हो सकते हैं, जैसे मुँ में सुखापन होना, सिरदर्ध होना, शरीर में ठकान वसुस्ती होना, नींद अधिक आना, नाक से खून आना, गले में खराश होना और उल्ती आने का मन होना आदी साइड इफेक्ट्स MTNL टैबलेट की वज़े से हो सकते हैं, अब हम डिसकस कि MTNL टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है, MTNL टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है, और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है, आम तोर पर डॉक्तर 12 साल से अधिक उम्र के व्यक्तियों को MTNL टैबलेट को दिन में एक बार और शाम के सम दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले। को लेने के बाद कुछ व्यक्तियों को नींद आ सकती है। अगर किसी व्यक्ति को MTNL टाबलेट या इसके किसी भी इंग्रिडेंट जैसे लिवो सेटरिजीन या मॉन्टेलुकास्ट आदी से ऐलर्जी है। तो ऐसे व्यक्तियों को MTNL टाबलेट का सेवन नहीं करना चाहिए और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को भी बताना चाहिए। अभी इसके बारे में परियाप्ट डेटा अवेलेबल नहीं है कि MTNL टाबलेट प्रेगनेंट महिलाओं को नुकसान पहुचाती है या नहीं। इसलिए केवल ज्यादा जरूरत पढ़ने पर ही ड बॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं को MTNL टाबलेट को लेने की सलाह देते हैं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए MTNL टाबलेट का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं हैं। क्योंकि स्तनपान करा रही महिलाओं में MTNL टाबलेट मा के दूद के जरिये बच्चे तक पहु और अगर आपका MTNL टाबलेट से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं.